अनार का जूस पीना सभी को पसंद होता है। लेकिन उसका जूस निकालते वक्त हमारे हाथ इतन गंदे ओजाते हैं कि हमारा जूस निकालने का मनी नहीं करता। लेकिन आज मैं आपके लिए एक तरीका लेकराएं हू. जिससे आपके हाथ भी गंदे नहीं होंगे और अनार का जूस बड़ी अच्छी तरीके से निकल जाएगा तो आईए हम शुरू करते हैं पूलि गया और फिसमें अनार के दाने निकल लख लाएगा उदार को नीचे से दाने के अमें गजरेकं की लिंक दिया बिना हाथ गंदे अनार के दने ऑब भल लें jo busy यानि की बेलन लेते हैं और उससे रहत हैं तरहिती प्रेस करते जाते हैं जैसे दिए की देख सकते उसे लोपर पाज और प्रुद्धी्रा इसे का सब्सक्रूथ जाता है तो दिख सकते हैं है अहल लक्त में जिख अन आर कंदी नहीं होंगे और शुर्ट करना इंतर है आपको समझ में आजाएगा कि कितना कैसे हमने अनार्खा जूस बिल्कुल अची तरीके से निकाल के तैयार किया है यह देखिए हमें से निकालते जाते हैं इस टाइप से यह देखिए हमारा काफी जूस निकल आया है अभी हमारे दाने हमें लग रहे हैं सब अलमुष काफी निकल गए है तो अब इसका जो हम एक चलनी में जहांते हुए इसका निकाल लेते एक बाउल में जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं हमने किस टाइप से किया है इस हम क्या करेंगे इसे हम हलका स्पून से प्रेस करते जाएंगे ताकि जो बचा हुए समय रस है वह भी निकल के बाहरा आ जाए अच्छे से हम प्रेस करते जाते हैं चलाते हुए अच्छे से अभी आपको लग रहा होगा कि इसमें काफी दाने रह गए हैं जिसमें से जूस नहीं निकला अभी आप रुखिये सारे दानों में से बिल्कुल अच्छे से जूस निकल के आ जाएगा यह मने एक मैशर का यूस कर लिया इसे और जल्दी हमारा जूस रहा है अगर आपके पास यह ना हो तो आप नर्मल स्पून से भी कर सकते हैं यह देगे मारा कि जूस अच्छे से जूस निकल गया है अच्छे से जूस निकल लिया है और इसे अब हम एक प्लेट में रख लेते हैं इसी तरीके से हम सारे बच्चे वह अनार का जो है वह जूस निकाल के तयार कर लेते हैं और और इस तरीके से हमारा अनार का जूस बिल्कुल बनके तयार है कि सर्व करते हैं उमीद करती हूं वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक शियर कमेंट जरू कीजेगा और अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेट बटन प्रेस का कि कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब उसके पास अथा एक बैल आइकन उस